नमस्कार ये इनन भारत में आपका स्वागत है मैं अंधीता आपके साथ आपने अमिताफ की मूवी का ये सीन देखा जिसमें सब लोग एक लाल डायरी के लिए चीना जप्टी कर रहे हैं अभी राजस्तान की राजनीती में भी सभी नेता ऐसी ही एक लाल डायरी के पीछे पड़े हुए है इन दिनों राजस्तान में हर तरफ सिर्फ और सिर्फ लाल डायरी की ही चर्चा हो रही है और इस लाल डायरी को चर्चा में लाने वाले नेता है राजन्दर सिंग गुड़ा जो कभी मुखेमंत्री अशोग गहलोत के करीबी हुआ करते थे गुड़ा इस लाल डायरी का राज सब को बताने की धमकी भी मुख्यमंत्री अशोग गहलोत और उनके करीबी नेताओं को बार बार दे रही है हाला कि इन सब के चलते राजंदर सिंग गुड़ा को मंत्री पद से बर्खास्त कर दिया गया है जिसके बाद से राजंदर सिंग गुड़ा ने अपनी ही कॉंग्रस सरकार के किलाफ मोर्शा खोल दिया है मीडिया के सामने भी गुड़ा रोते रोते उस लाल डायरी का काफिज जिक्र कर रहे है विधान सबा चुनाव एकदम नस्दीक है चुनावी साल में कॉंग्रस में इस लाल डायरी की वज़े से मची अपरा तफरी से बीजेपी को काफी मज़ा आ रहा है बीजेपी नेताओं ने तो विधान सबा भवन के बाहर एक बड़ी सी लाल डायरी भी रख दी है दीरज गुर्जर के वयान से अब इस लाल डायरी के खेल में एक और नया रोमान चक मोड आ गया है गुड़ा बार-बार कह रहे थे कि दीरज गुर्जर उनके साथ कहे थे उस लाल डायरी को लाने के लिए लेकिन धीरज गुरजर ने साफ साफ बोल दिया कि नाम में उस दायरी को लाने गया था ना ही मुझे किसी लाल डायरी का कुछ पता है क्योंकि मैं पिछले चार वर्ष से उत्रप्रदेश का सहपरबारी हूँ इस परकार की आधार हिन बात का मेरे पास कोई जवाब नहीं है मैं किसी घटना में शामिल नहीं था मैं उस वक्त यहां पर था ही नहीं धीरज गुर्जर ने आगे कहा भाशपा इस परकार के हत्तन ने अपना कर मुखे मंत्रे अशो गहलोत के जन कल्यानकारी माहोल को खंडित करने का प्रयास कर रही है लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि कॉंग्रेस राजस्तान में सरकार बनाईगी वही में पक्षी दलभाश पर लगातार एक ही सवाल उठा रहा है कि गहलोत सरकार लाल डायरी से इतना घबरा क्यों रही है इस पर कॉंग्रेस के नेताओं का कहना है कि अधी ऐसा कोई राज है तो राजंदर सिंग गुड़ा मीडिया के सामने क्यों नहीं दिखा रहे उस लाल डायरी को और आज तक उसको चुपा कर क्यों रखा वाता उस पर आज तक वो चुप क्यों थे लाल डायरी को लेकर हमने जंता से भी पूचा जरा सुने जंता ने इस पर क्या कहा है तो राजंदर गुड़ा ने अभी उनको बरकास्त कर दिया है वहां से और उसके बाद में उन्होंने ऐसे कोई लाल डायरी की बात किये ग्यालोट को लेके तो उस पर आपको क्या लगता है लाल डायरी तो एज एक कॉंट्रोवर्सी हो सकती है क्योंकि अगर इनको पहले करना चाहता तो पहले खुला सा करना चाहता है तो आपको भरकास कर दिया जो भी मतलब विदान सभा में है जैसा कि आपने सुना लोग बोल रहे हैं कि चुनावी साल को देखते वे कॉंग्रस के खिलाब ऐसा माहोल बनाया जा रहा है लाल डायरी के इस मुद्दे पर कई लोग राजंदर सिंग गुड़ा को बुरा भला कह रहे हैं तो कई लोग उनको रोता भी लगता देख सहानू बुती दिखा रहे हैं अब बीजेपी के नेता भी चुनाव को देखते वे राजंदर सिंग गुड़ा को बिचारा साबित करने पर लगे हुए है और गुड़ा के साथ होने का दावा कर रहे हैं और अब इताप की मुवी के इस सीन को एडिट करके ट्वीट भी कर रहे हैं केंगरे नेता गजंदर सिंग शिखावत ने एक वीडियो ट्वीट कर लिखा है किस से लाल डाइरी के इसमें लिखा है कि गुड़ा अब गहलोत के सब राज उजागर करने वाला है पाइलेट जी इसमें गहलोत और उनके बेटे के सभी घोटालों का राज है गहलोत सरकार की लाल डाइरी ट्वीट में दिखाया इस वीडियो में सचिन का नाम लेकर बीजेपी नेता ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो लाल डाइरी का किस्सा जिसको गुड़ा मुख्यमंति अशो गहलोत और उनके करीबी नेताओं से जुड़े होने का दावा कर रहे हैं उससे सचिन भी खुश है क्योंकि बीजेपी को गैलोत और पाइलेट का समझोता रास नहीं आ रहा है इसलिए वो जबरदस्ती गुड़ा के साथ सचिन को जोडने का और उनको इस मामले में घसीतने का प्रियास कर रहे हैं ताकि कॉंग्रेस फिर से दो गुट में बढ़ जाए और चुनाव में फाइदा बीजेपी का हो लाल डायरी पर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईए वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ जाजा से जादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ के साथ वेल आइकन दबाना नहीं भूले ताकि हमारी सारी खबरे आप तक तुरंट पहुंच सके नमस्कार